किसी ने क्या खूब कहा है जूट बहुत तेजी से फैलता है और सच को मेहनत करनी पड़ती है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम प्रेम्रिकास पांडे है आज अपने चैनल पर एक नई वित्रीन मोटिवेशनल इस्टोरी लेकर कर आया हो आज की कहानी से सीखे के जीवन के निर्म होता है तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सुनते हैं आज की कहानी जिसका सीर्षक है जूट और सच की हीटे एक बार बुरी आत्माओं ने भगवान से सिकायत की कि उनके साथ इतना पुरा व्योहार क्यों किया जाता है पर हम सब खंड़रों में आखिर ये भेदभाव क्यों है जबकि हम सब आपकी ही संतार है भगवान ने उन्हें समझाया मैं ने तो सभी को एक जैसा ही बनाया पर तुम ही अपने कर्मों से बुरी आत्माएं बन दे पर भगवान के समझाने पर भी बुरी आत्माएं देर सोचा और सभी को अच्छी बुरी आत्माओं को बुलाया और बोले कि बुरी आत्माओं के अन्रोंथ पर मैंने एक निर्णे लिया है आज से तुम लोगों को रहने के लिए मैंने जो भी महल ये खऴर दिये थे वो सब नश्थ हो जाएंगे और अच्छी और पुरी आत्माइं अपने अपने लिए दो अलग-अलग सहरों का निर्मान करेंगे तभी एक आत्मा बोली लेकिन इस निर्मान के लिए हमें इंटे कहां से मिलें जब प्रतिवी पर कोई इंसान सच या जूड बोलेगा तो यहां पर उसके बदले में इंटे तयार हो जाएगी सभी इंटे मजबूती में एक समान होगी अब यह तुम लोगों को तै करना है कि तुम सच बोलने पर बनने वाली इंटे लोगों या जूट बोलने वाली पर भगवान ने उत्तर दिया बुरी आत्माओं ने सोचा प्रतिवी प बोलने पर बनने वाली इंटे ले ली तो एक विसाल सहर का निर्माण हो सकता है और उन्होंने भगवान से जोट बोलने पर बनने वाली इंटे भांग ली दोनों सहरों का निर्माण एक साथ शुरू हुआ पर कुछी दिनों में बुरी आत्माओं का सहर विसाल रूप लेन लिया वहीं अच्छी आत्माओं का निर्माण धीरे धीरे जल रहा था काफी दिन बीच जाने के पर भी उनके सहर का एक ही इंसा बन पाया था कुछ दिन और ऐसे ही बीते फिर एक दिन अचानक एक अजीब सी घटना गटी बुरी आत्माओं के सहर से इंटे गायव होने लगी दीवारों से, छटों से, इमारतों की निवों से, हर जगा से इटे गायब होने लगी और देखते देखते उनका सहर खंधार का रूप लेने लगा परेशान आत्माय तुरंद भगवान के पास भागी और पूछा ये प्रभू हमारे महल से अचानक ये इटे गायब क्यों होने लगी हमारा महल तो फिर से खंधर बन गया भगवान मुस्कुराए और बोले इटे गायब होने लगी अच्छा लगता है कि इन लोगों ने जूट बोला था उनका जूट पकड़ा गया और इसलिए उनके जूट बोलने से बनी इटे भी गायब हो गई दोस्तों इस कहानी से हमें कई जरूरी बातें सीखने को मिलती हैं जो हम बचपन से सुनते भी आ रहे हैं पर साइट उसे इतनी गंभीरता से नहीं लेता है जूट की उन्ड़ छोटी होती है आज नहीं तो कल जूट पकड़ा ही जाता है जूट और बेमानी के रास्ते पर चल कर सफलता पाना आसाल लगता है पर अंत में वो हमें अस्फल ही बनाता है वही सच्चाई से चलने वाले धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं पर उनकी सफलता स्थाई होती है अता हमें हमेशा सच्चाई की बुन्यात पर अपने सफलता की इमारत खड़ी करनी चाहिए जूट और बेमानी की बुन्यात पर तो बस घणरी बनाए जा सकते है तो दोस्तों इसलिए मोटिवेशन के लिए आप प्रद्दिन सुबा साड़े पांच बजे एक नई कहानी एक नई उमंग से करें दिन की सुरुआत तब तक के लिए छोटों से मिले प्यार और पड़ों से मिले आसिरपात और भगवान के सहरे के साथ यही कहूंगा कि काम तो सभी करते हैं पर काम करो कुछ ऐसा की उदाहर पर जाए छोटी सी स्टोरी आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने श्मित्रों में भी और कमेंट्स कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नई बहतरी झाल